नमस्कार स्टूडेंट, मैं हूं रुपेश और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से। देखिए, संविधान सभी संविधान सभा द्वारा क्वेश्चन पूछे गए प्रश्न हैं। प्रीवियस वर्ष का जितने भी प्रीवियस वर्ष का क्वेश्चन पेपर है, आपको संविधान सभा से प्रीवियस वर्ष का क्वेश्चन पेपर कराऊंगा। देखिए, इसका थ्योरी क्लास में क्लास वन और क्लास टू करा चुका हूँ, जो कि डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक दिया गया है। इंपॉर्टेंट क्लासेस था क्लास वन और क्लास टू, संविधान सभा द्वारा पूछे गए प्रश्न की जो दिए गए हैं, जाकर डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक में दिया गया है, जाके आप ज्वाइन कीजिएगा। अगर आपको एक बार में समझ नहीं आता, दो बार में समझ नहीं आता, तो बार बार रिपीट कीजिएगा, बार बार इसको वॉच कीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। बार बार प्रैक्टिस करते रहिएगा। एक बार पढ़ लीजिएगा अच्छा से, एक बार वीडियो को पूरा देख लीजिएगा। एक बार में समझ नहीं आता तो वीडियो को दोबारा देख लीजिएगा, आपको याद अवश्य हो जाएगा। चलिए क्लास प्रारंभ करते हैं। अगर वीडियो को देख रहे हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। जो लोग चैनल पर नए हैं तो वीडियो को बिल्कुल सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन की घंटी को ऑल पर सेट कर लीजिएगा। जब भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा तो आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से मिल जाएगा। देखिए, संविधान सभा से बहुत ही एग्जामों में पूछा जाता है, परीक्षाओं के लिए आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट है। S S C, railway, banking, U P S C, P S C सभी एग्जाम में संविधान के प्रश्न पूछे जाते हैं। वीडियो को लाइक कीजिएगा फटाफट, वीडियो को लाइक कीजिएगा फटाफट, है ना, और कमेंट कीजिएगा। Class one class two start हो चुका है, जो कि डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक में दिया गया है। चलिए प्रीवियस वर्ष का क्वेश्चन पेपर देखेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा संविधान अधिनियम लघु संविधान माना जाता है? देखिए, क्लास सेकंड में कराया हूं मैं, एस एस सी दो हज़ार तेरह में पूछा गया है। क्लास सेकंड में कराया हूं मैं, लघु संविधान किसे माना जाता है? तो देखिए, आप बताएंगे कि बयालीसवां संविधान संशोधन द्वारा अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर में, आंसर सी होगा। लघु संविधान माना जाता है बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में। अगला प्रश्न है, देखिए, भारतीय संविधान में किस संविधान संशोधन द्वारा नागरिकों के मौलिक कर्तव्यों को सम्मिलित किया गया है? देखिए, यू पी एस सी में पूछा गया है। कौन सा आएगा? बयालीसवां, बयालीसवां आएगा इसका आंसर, ठीक है, बी। तीसरा देखेंगे, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में पंथ निरपेक्ष, समाजवादी तथा राष्ट्र की एकता एवं अखंडता वाक्यों के किस संविधान द्वारा समिष्ट किया गया? देखिए, आपको मैं बताया भी हूँ, सेकेंड क्लास में इसको करा चुका हूँ, सेकेंड क्लास में।
सेकेंड क्लास में थ्योरी क्लास करा दिया हूँ और वहीं से आपको प्रीवियस वर्ष का क्वेश्चन पूछा जा रहा है। देखिए यहाँ पर आर आर बी में पूछा गया प्रश्न है, रेलवे जो तैयारी कर रहे हैं, रेलवे की तैयारी कर रहे हैं, वीडियो को बिल्कुल सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। S S C, railway, banking, P S C, यहीं से प्रश्न पूछे जाते हैं जो कि प्रीवियस वर्ष के संविधान से। अधिक से अधिक वीडियो को शेयर कीजिए। चलिए क्लास बढ़ते हैं, है ना। इसका आंसर बता देता हूँ, बयालीसवां आएगा। चलिए अगला देखेंगे। किस संविधान संशोधन के एक्ट के तहत मतदाताओं की आयु सीमा इक्कीस वर्ष से घटाकर अठारह वर्ष कर दी गई है? ये भी आपको पढ़ा चुका हूँ और M M P P S C में पूछा गया दो हज़ार चौदह में। देखिए आपको बताया था मैं, इकसठवें संविधान संशोधन में मतदाताओं की जो आयु है इक्कीस वर्ष से घटाकर अठारह वर्ष कर दी गई है। आपको बार बार मैं रटा रहा हूँ, रट लीजिएगा क्वेश्चन को। आंसर ए आएगा, बिना देखे तुक्का नहीं लगाना है आपको। थ्योरी क्लासेस करिएगा, याद नहीं हो रहा है तो आप डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक दे दिया गया है, आप जाके ज्वाइन कर लीजिएगा। क्लास वन और क्लास टू देख लीजिएगा, एक बार नहीं दो बार वीडियो को देखिएगा, याद हो जाएगा। वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा, ज़रूर लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कीजिएगा अगर आपको संविधान सभा से क्वेश्चन देखना है तो, वरना आपकी मर्जी, हमें तो कोई वो नहीं है, है ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा, आपको अच्छा लगता है तो। चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं। उसके बाद इकहत्तरवें संविधान संशोधन में कौन सी भाषा आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं किया गया? देखिए मैं आपको कल ही बताया था, कल के क्लासेस में बताया था कि संविधान संशोधन की कौन सी भाषा को आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं किया गया है। तो जल्दी बताइएगा कौन सी अनुसूची को शामिल नहीं किया गया है, कमेंट कीजिएगा। शामिल नहीं किया गया डोंगरी आएगा ना भाई, आपको देखिए आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं किया गया। इकहत्तरवें में कौन कौन से शामिल किया गया? इकहत्तरवें में नेपाली, मणिपुर, कोंकणी, ये तीनों इकहत्तर में शामिल किया गया है, जबकि डोंगरी को शामिल नहीं किया गया है। डोंगरी को इक्यानवे संविधान संशोधन में शामिल किया गया। मैं आपको बार बार बता रहा हूँ, रट लीजिएगा क्वेश्चन को। चलिए देखेंगे आ, जी बिल्कुल रटिए क्वेश्चन को। एस एस सी दो हज़ार पंद्रह में पूछा गया है, बी पी एस सी में पूछा गया है प्रश्न, इसीलिए आपको करा रहा हूँ मैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, ठीक है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करा रहा हूँ। संविधान के इम्पोर्टेंट क्लास है, शेयर करते रहिएगा वीडियो को। निम्नलिखित में से कौन से संविधान संशोधन के पश्चात बोडो डोंगरी भाषा आठवीं अनुसूची में शामिल की गई है? तो अब भी मैं जस्ट बताया हूँ इक्यानवे, ठीक है, अब भी जस्ट बताया हूँ आपको इक्यानवे।
आंसर ए होगा। इक्यानवे संविधान में जोड़ा गया है। बोडो, संथाली, डोंगरी ये सभी पंथ निरपेक्ष समाजवादी एकता इक्यानवे संविधान में जोड़ा गया है। चार चार समाजवादी जोड़ा गया है। ठीक है, देखिए यहाँ पर जोड़ा गया है चार। अगला देखेंगे, एक जुलाई दो हज़ार सत्रह को भारत में जी एस टी को किस संविधान संशोधन के अंतर्गत लागू किया है? कमेंट कीजिएगा, जल्दी कमेंट करें। एक जुलाई दो हज़ार सत्रह को भारत में जी एस टी को किस संविधान संशोधन के अंतर्गत लागू किया गया है? कमेंट कीजिएगा जल्दी। देखिए मैं कल के क्लासेस में कराया हूँ ना, सेकंड क्लास में कराया हूँ, नहीं पता तो आप वीडियो को जाके देखिए। एक सौ इकसठवां संविधान में एक सौ एक में सॉरी एक सौ एक में जी एस टी लागू किया है। कब लागू किया है? एक जुलाई दो हज़ार सत्रह को भारत में जी एस टी लागू किया है। कौन से संविधान से? एक सौ एकवां संविधान से। एम पी पी एस सी दो हज़ार आठ में पूछा गया है कि भारत के संविधान के चौवालीसवें संशोधन द्वारा निम्नलिखित में अधिकार, मौलिक अधिकार को श्रेणी से हटा दिया गया है। कौन से अधिकार को हटाया गया है? संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया है चौवालीसवें संविधान संशोधन में। देखिए सी ए पी ए में पूछा गया है दो हज़ार पंद्रह का। मैं बार बार बता रहा हूँ, संविधान से एग्जाम में बहुत ही प्रश्न बनते हैं। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। संविधान का टॉपिक है, क्लास वन क्लास टू करा दिया हूँ, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी करा रहा हूँ। एडीओ की क्लासेस हमारे यूट्यूब चैनल पर प्रारंभ कर दी गई है और छात्रावास अधीक्षक की तैयारी करते रहें। हमारे यूट्यूब चैनल पर पाँच जून से स्टार्ट कर दी गई है एडीओ की क्लास, सात जून से छात्रावास अधीक्षक की क्लास पाँच जून से और दस जून से संविधान की क्लास आरंभ हो चुकी है। ठीक है, जाके वीडियो को देखिएगा। प्ले स्टोर पर नहीं दिया गया है अभी, प्ले स्टोर बाद में बनाएंगे हम लोग। चलिए, अगर व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर जाके जुड़ सकते हैं। भारत के संविधान में नई अनुसूची किस संविधान संशोधन में जोड़ी गई है? इसका आप आंसर कमेंट में ज़रूर बताएगा। इसका कौन सा आंसर आएगा आप बताइएगा कमेंट में। चलिए आज के लिए इतना ही, लास्ट सवाल था। इसका आंसर कौन सा आएगा, पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा, कौन सा आएगा आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। यह आपके लिए क्वेश्चन है, आपके लिए क्वेश्चन छोड़ रहा हूं मैं, कमेंट में करके बताएं। यह वीडियो आपको कैसा लगा? अगर आपको वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी तो आप कमेंट कीजिएगा, ऐसी वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद नहीं आया होगा तो आप कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको वीडियो कैसी लगी है। चलिए धन्यवाद दोस्तों, धन्यवाद स्टूडेंट जो लोग वीडियो को काफ़ी अच्छे तरीके से पढ़े हैं। Thank you, thank you, thank.